कुकू टीवी अरे सविता बेहन, तुम यहाँ, आओ अंदर आओ, क्या हुआ, सब ठेक तो है ना? श्रीधर भावजी, आप जानते तो है ना? मेरे दोनों बच्चों को बड़ी मुश्किल से पाला है मैंने, अब उनके शहर जाकर कॉलेज पढ़ने का टाइम आ गया है, मगर मेरे पास इतने पैसे नहीं है की, मैं दोनों को आगे पढ़ा पाऊं। अगर एक बेटे को नहीं पढ़ाया, तो उसके साथ अन्याय होगा। ऐसे में मैं क्या करूँ? तुम शान्त हो जाओ, और ये बताओ कि दोनों मैंसे होश्यार कौन है? मेरा मानव ज्यादा होश्यार है, यू तो अतुल भी ठीक ठाक पढ़ लेता है, मगर मानव पढ़ने में ज्यादा अच्छा है। तो बस फिर अतुल दोनों मैंसे बड़ा है और होश्यार भी, तुम उसे शहर पढ़ने के लिए भेजो और मानव को अपने बास ही रखो। मेरी जान पहचान में एक हलवाई के यहाँ नौकरी खाली है, मैं उसे वहीं पर लगवा दूँगा। श्रीधर की बात सुनकर सविता को तसल्ली मिलती है, वो मानव को बाहर पढ़ने के लिए भेजती है और अतुल को हरिया हलवाई के यहाँ नौकरी करने के लिए लगा देती है, अतुल को ना पढ़पाने का अफसोस तो बहुत था, मगर अपने घर के हालात भली भाती जान मा, ये लो मिठाई खाओ, मेरी प्लेस्मेंट एक बड़ी फूर्ट चेन में मैनेजर के लिए हो गई है, किस में हो गई है, फूर्ट चेन में मा, जब कोई आदमी अपने होटल्स अलग-अलग शेहर में खोल लेता है, उसको फूर्ट चेन कहते हैं, है ना भाया, बिलकुल सही कहा रहे तुने, फाइव स्टार रेस्टरॉं में मा, बहुत अच्छी तनख्वा मिलेगी, धीरे धीरे हम सब शेहर में ही शिफ्ट हो जाएंगे, थोड़े महीनों में मानव का प्रोमोशन जूनियर से सीनियर लेवल पर हो जाता है, और वो अतुल और सविता को शेहर मा, कल मेरे बॉस डिनर के लिए आ रहे हैं, जब मैंने उन्हें बताया कि मैं अपने पूरे परिवार को यहां ले आया हूँ, तो वो बहुत खुश हुए, अरे वा, तु बुला ले उन्हें, आखिर हम भी तो मिलें तरे बॉस को, मगर मा, तुम तो बिमार रहती हो, तो फ खाना बनाऊंगा कि खाने के साथ उंगलियां भी चट कर जाएंगे, मगर एक बात का ध्यान रखना अतुल, बॉस फाइव स्टार रेस्टरॉं के मालिक हैं, खाना उसी के हिसाब से होना चाहिए, आप ये सब बातों की जरा भी टेंशन ना लो भाया, बस काम पे ध्यान द देखना खाना खाते ही आपकी डबल प्रमोशन पक्की, कहते ही सब खिर खिला उठे, अगले दिन अतुल खूब मन लगा कर बहुत सारे स्वादिष्ट व्यंजन बनाता है, भाया लगता है आपके बॉस आ गये हैं, मैं दर्वाजा खोलता हूँ, नहीं नहीं अतुल, तू रहने दे, बॉस क्या सोचेंगे कि कैसे कपड़े पहने हैं इसके भाई ने, मैं खोलता हूँ दर्वाजा, और सुन तू अंदर ही रहना, ज्यादा बाहर निकलने की जरूरत नहीं है, अतुल ये सुनकर बहुत उदास हो जाता है, और बिना कुछ कहे, अंदर जाकर डाइन जहां से, मैं अभी मिलवाता हूँ सर, मा, ओ मा, बॉस आये हैं, नमस्ते भाई साब, कैसे हैं आप, यहां मानव, उसकी मा और उसके बॉस एक दूसरे से बाते कर रहे थे, और वहां अतुल खाने की तयारी में लगा था, थोड़ी तेर बाद वो सब डाइनिंग टेबर पर डिनर करने आये, टेबल को सजा हुआ देखकर, अतुल का बॉस बहुत खुश होता है, एक साइड फॉर्क, दूसरी साइड नाइफ और स्पून, टिशू, टेबल क्लोथ, सब कुछ एक दम परफेक्ट था I hope you like the food, सर, it's amazing, किसने बनाया है, वो, जी, मेरे छोटे बेटे ने, अतुल अरे मानव, अतुल घर पे ही है, अब तक तुने मुझे मिलवाया नहीं उससे, वो सर, वो खाना बनाने में बिजी था ना, इसलिए अतुल, अतुल बेटा, इधर तो आ जरा, अतुल हिचकिचाता हुआ बाहर आता है वा बेटा, खुब चोखा खाना बनाया है थाने तो, कहीं से कुकिंग का कोर्स किया है क्या अ, ने, ने, सर, ये तो हमारे गाउ में एक छोटे हलवाई के यहां नौकर था, इसलिए थोड़ा बहुत बना लेता है अपने भाई के मुझे ये सुनकर, अतुल फिर से दुखी हो जाता है, और खाना खाने के लिए बैठ जाता है जाने से पहले, अतुल के बॉस मानव को एक ओफर देते हैं खाना खाके मज़ा आ गया, ना ही सिर्फ खाना, मगर टेबल एटिकेट्स का भी पूरा खयाल रखा था अतुल ने सुनीता जी, अगर आप बुरा ना माने, तो एक बात कहना चाहूंगा आपका बेटा बहुत टेलेंटेड है, हमें एक नए शेफ की जरूरत है, तो क्या अतुल वहाँ हेट शेफ की नौकरी करना पसंद करेगा मगर सर, अतुल ने कोई फॉर्मल डिग्री नहीं ली है इसमें तो, ये तो ऐसे ही बस थोड़ा बहुत कर लेता है वो थारी टेंशन नहीं है मानव, मारे को बस स्वाद एक नंबर चाहिए, और कुछ नहीं अतुल, तुम कल मानव के साथ आफिस आ जाना, और वहीं पे एक डिश बनाके खिला देना ये सुनकर अतुल तो बहुत खुश हो जाता है, मगर मानव को ये बात बिल्कुल पसंद नहीं आती अगले दिन, अतुल वहाँ पहुँचकर अपनी डिश बनाने लगता है ये लीजे सर, डाल बाटी चूर्बा, विद एन इटालियन ट्विस्ट वाँ, वाँ, हो, बहुत बड़ी अडिश है, इसमें जो पुदीने का फ्लेवर है, आहाँ, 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 क्या आपको अच्छी लगी, सर, क्या मैं चक सकता हूँ, अरे ये तो बहुत अच्छी है, तो फिर क्यों, चौक गया ना क्या हुए, सर, मैं कुछ समझा नहीं अब तुम इसे खुद बताओ, या मैं बताओ, वो अतुल, मैं इस रेस्टरॉण के शेफ को तुम्हारी डिश में नमक मिर्ची डालने की लिए कहा था, ताकि तुम्हें यहाँ नौकरी ना मिले क्या? हाँ, और ये बात करते हुए, सविता वेहन ने तुम्हें फोन पे सुन लिया, और मुझे पहले ही इनफॉर्म कर दिया, इससे पहले कि वो शेफ कुछ कर पाता, मैंने उसे फायर कर दिया मगर भाईया, ऐसा क्यों? मैं नहीं चाहता था, कि तुझे भी मेरे जितना पैसा और लाइफ स्टाइल मिले, मैं चाहता था, कि तु ऐसे ही मेरे टुकड़ों पर पले यू आर फायर्ड मानव नहीं सेर, ऐसा मत कीजिये, मेरा भाई दिल का बुरा नहीं है, आप उसे नौकरी से मत निकालिये मानव को अपनी गलती का एहसास हो जाता है, और वो दोनों हसी खुशी रहने लगते है